यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे दोनों हमेशा साथ साथ रहते साथ साथ खेलते साथ साथ खाते पीते साथ साथ नाते दोते नहीं तो दोते नहीं, यह थोड़ा ज़ादा हो गया। तो एक दिन, वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गया। और खेलते-खेलते, उनमें से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला, वो एक मुए में गिर गया। गिर गया, और जोर-जोर से चीखने चिताने लग जया। तो उसको तैरना नहीं आता था। अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आस-पास में देखा, और उसको कोई नजर नहीं आया। उसको कोई नहीं दिखा, जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए। और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसमें एक रसी बंदी हुई थी। उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके प्ले में फैट गया। और अपने दोस्त को बोला के पकड़ ले इसको, उसके दोस्त ने पकड़ा, और वो अपनी पूरी ताख़त लगा करके पागलों की तरह उसको कीचने लगा। खीशता रहा, खीशता रहा, खीशता रहा, अपनी पूरी जान लगा दी उसने, छोटे चे बच्चे ने, छे साल के, और दस साल के बच्चे ने उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था, खीशता रहा, और तब तक नहीं रुका, जब तक उसने अपने दोस्त को बचानी दिया, ज तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है लेकिन एक आदमी था उस गाओं में उसने विश्वास कर लिया उनको सब रहीम चाचा कहते थे उस गाओं के सबसे समझदार मुज़ूर्गों में से एक और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं अगर ये कह रहे हैं तो ज़रूर कोई नहीं बात होगी कोई नहीं वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं और फिस सारे गाओं वाले इखटे हो करके उनके पास में गए और जागर के बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा आप भी बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है तो उनको हसी आ गई things वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बताओं वो बच्चा बता तो रहा है उसने गासे किया बाल्टी को उठा गरगे ओए में फेका उसके दोस ने बाल्टी को पकड़ा उसने रसी को खीचा और अबने दोस को बचा लिया तो आपको बता तो है उसने कैसे किया बच्चा बता तो रहा है इसमें मैं क्या बताओं तो सारे गाउँवाले उनकी शकल देखे फिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर बाया सवाल ये है कि वो ये क्यों कर पाया कि उसके अंदर इतनी दागत कहां से आई अब बोले इसका सिर्फ एक जवाब है सिर्फ एक कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस ताइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता कोई नहीं था कोई नहीं यहां तक कि वो खुद भी नहीं वो खुद भी नहीं कि वो खुद भी नहीं